Investment करना है या टैक्स सेविंग करना है, mutualfund लेना है या इक्विटी लेना है, ये सारे बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं और ये क्वेश्चंस का आंसर तब तक आपको नहीं मिल सकता जब तक आप कुछ डिटेल्स नहीं देख लेते, कुछ स्टैट्स नहीं देख लेते कि इनका परफॉर्मेंस कैसा है। अगर आपने mutualfund ही चूज़ करना है तो कौन सा mutualfund बेस्ट है और वो कितने दिनों तक बेस्ट है, उसके बाद अगर उससे अच्छा कोई आया तो या हम फंड स्विच कर सकते हैं कि नहीं। अगर इंश्योरेंस में ही डालना है तो क्या इंश्योरेंस के साथ साथ हमें टैक्स बेनिफिट मिल रहा है, और अगर हमारा टैक्स प्लानिंग प्रॉपर्ली है तो फिर क्या हम इक्विटी बेस्ड पे जा सकते हैं जिससे कि ज़्यादा फ़ायदा मिल सकता है। ये सारी चीज़ें बताने के लिए आपको एक एक्सपर्ट की ज़रूरत होती है। ये सारी एक्टिविटीज़ फ्री में हो सकती है, आपको सिंपली एक कोट का रिक्वेस्ट करना है और ये किसी भी कंपनी का हो सकता है। ये मैं H D F C life Sanchay की बात कर रहा हूँ, यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। ये ऐसे कोटेशन आपको भेजिया, भेजा जाएगा जिससे कि आपको पता चलेगा कि आप किस ब्रैकेट में आते हैं, कितना आपको इनकम हो सकता है, कितना आपका जो मैच्योरिटी बेनिफिट हो सकता है। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे सारा कुछ मिल जाता है। और ये सिर्फ H D F C life Sanchay की बात नहीं है, ये बहुत सारे प्लान्स हैं, बहुत सारी कंपनीज़ के प्लान्स हैं। सिर्फ एक company L I C of India ही नहीं है, there are so many companies जो बिरला सन लाइफ है, सन लाइफ है, ऐसे बहुत सारी कंपनीज़ हैं। आपको सारी कंपनीज़ के जो बेस्ट सूटेड प्लान्स हैं वो एक्यूमुलेट करना है, देखना है, उसको उसमें समझना है कि कौन सा। अगर आपको कंफ्यूजिंग लगता है तो आपको सिर्फ बताना है कि आपका रिक्वायरमेंट क्या है और अकॉर्डिंगली आपके लिए जो बेस्ट प्लान्स हैं वो, जैसे हो सकता है कि आप अगले तीन या चार साल में एक अपने फैमिली को एक्सटेंड करने का सोच रहे हैं तो मैटरनिटी प्लान कवर हो, ऐसा कुछ प्लान आपके लिए बेस्ट होगा। या फिर हो सकता है आपके ओल्ड एज पेरेंट्स हों जिनके, जिनको मेडिकल हेल्थ की ज़रूरत हो सकती है, तो आपका जो Insurance Policy होगा वो आपके रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है, है ना। तो don't delay, fill in the form and get जो आपका रिक्वायरमेंट है वो आप कमेंट्स में लिखो और अकॉर्डिंगली हम आपको प्लान भेजेंगे और उसमें से आपको जो सूटेबल प्लान लगे उस प्लान पे आप Invest करो। अगर टैक्स सेविंग ही आपका वो है तो आप टैक्स सेविंग के लिए जाओ, लेकिन अगर जितना टैक्स का स्लैब है वो आपका पूरा कवर हो चुका है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप फिर से भी टैक्स, ये गलतियाँ लोग करते हैं, मार्च के महीने में सीधा-सीधा पैसा टैक्स सेविंग में डाल देते हैं। उन, वो उनको देखना पड़ेगा कि आपका टैक्स सेविंग का जितना ब्रैकेट है वो हो चुका है या नहीं, है ना। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको कॉम्प्लिकेटेड लगता है तो don't worry, simply fill in the form and we will get back to you. Okay, thank you.